किसी ने ठीक कहा है कि जिन्दगी का कोई भरूसा नहीं ये कब कहां आपका साथ छोड़ दे ऐसा किसी को नहीं मालूम इसलिए हर दिन खुल कर जीओ ऐसी ही थी जैपूर की डॉक्टर दीपा शर्मा जिन्होंने 34 साल की उम्र में अपनी जान गवा दी दीपा ने रविवार को दुपहर 12 बचकर 69 मिनट पर हिमाचल के नागाश्टी पोश्ट से अपनी एक तस्वीर ट्वीट की और आधा घंटा भी नहीं गुजरा था कि दुपहर एक बचकर 25 मिनट पर हिमाचल में भूस खलन की खबर आई इस हाथसे में नौ लोगों की मौत हो गई जिन में से एक दीपा शर्मा भी थी दीपा शर्मा के ट्वीट के बाद ही खबर आई कि हमाचल प्रदेश के किन और जिले के चितकोला से सांगला जा रहे पर रिटकों को ले जा रहे एक टेंपो पर बड़ा पत्थर गिर गया नौ लोगों की मौखे फर ही मौत हो गई और तीन लोग खायल हो गए पीम मोदी ने हर पीड़ित परिवार के लिए दो लाख रुपए और घायलों के लिए पचास हजार रुपए की स्ताहयता की खोशना की है ट्विटर प्रोफाइल के मुथाबिक दीपा शर्मा एक आयूरवेद की डॉक्टर, क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट और एक लेखिका थी उनकी परसनल वेब साइट के मुथाबिक उन्हें फोटोग्राफी, क्रेवलिंग और नए लोगों से मिलना बेहत पसंद था लेंड्सलाइड में अपनी जान कवाने की एक दिन पहले उन्होंने अपनी एक फोटो पोश्ट की थी जिसमें उन्होंने लिखा था कि प्रकृती के बिना जीवन कुछ भी नहीं अब दीपा के इस ट्वीट को लोग शेयर कर यही कह रहे हैं कि वाकई जिन्दगी बड़ी बेदर्थ है आपको बता दे कि इस हाथसे में चार महिलाओं की मौत हुई थी मरने वाले ज्यादा तर जैपूर के रहने वाली थी जिस भूस खलन में दीपा की जान गई उसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में पहार से बड़े बड़े पत्थर बड़ी तीवर गर्ती के साथ नीचे गिरते दिख रहे हैं वाइरल हो रहे इस वीडियो को देख कर हर कोई सहम जा रहा है ये वीडियो इस बात की तस्दीक कर रहा है कि पहार सिर्फ खुपसूरत नहीं होते बलकि किसी भी पल लोगों की जान ले सकते हैं झाल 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 झाल